हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? बहुत अच्छे होंगे। देखिए, हम पढ़ रहे थे time and work, उसी को आगे पढ़ाते हुए क्लास स्टार्ट करते हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन है बेटा, देखिए सबसे पहला क्वेश्चन को पहले पढ़ना जरूर है बेटा। वो कहता है अजीत जो है सोहन से चार गुना तेज काम करता है और यदि सोहन स्वतंत्र रूप से एक कार्य को 20 दिन में पूरा कर सकता है तो अजीत और सोहन मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं। तो Ajit works the four times as the fast of the Sohan बेटा। If the Sohan can the complete the work in the 20 days, देखिएगा अब आगे कहता है the number of the days in which the Ajit and Sohan can together finish the work is बेटा। तो उसने कहा अजीत जो है बेटा, अजीत जो है, अजीत किससे बेटा? सोहन से। तो हम यहां लिख सकते हैं सोहन, सोहन से चार गुना तेज काम करता है, तो ये एक करता है तो ये क्या करता है बेटा? चार काम करता होगा। तो ये क्या है बेटा? इनकी कार्य करने की क्षमता, स्पीड है बेटा। तो आप कह सकते हैं ये एक काम करेगा तो ये चार काम करेगा। अब मैं आपसे कहता हूं, उसने कहा सोहन स्वतंत्र रूप से किसी काम को कितने दिन कर सकता है? बीस दिन में कर सकता है। तो सोहन एक दिन में कितना करता है? एक करता है। तो आप बताइए सोहन ने पूरा काम कितने दिन में करा है? बीस दिन में पूरा किया है। तो मैं आपसे कह सकता हूं कि एक दिन में एक करता है तो बीस दिन में कितना काम किया होगा? बीस काम। तो अब एक बात बताओ, तो काम कितना हो गया? बीस हो गया, क्योंकि एक दिन में एक करेगा तो बीस दिन में बीस काम करेगा। अब वो कहता है उस काम के लिए जो काम है उस काम के लिए दोनों अजीत और सोहन काम करें तो कितने दिन में पूरा होगा। तो अजीत की कार्य क्षमता कितनी है? चार, और सोहन की कितनी है? एक। तो चार और एक कितना होगा? पांच। और पांच के हिसाब से बीस काम को करने में कितने दिन लगेंगे? चार दिन। और यही आपका आंसर हो जाएगा। तो आप बताइए कितना आंसर हो जाएगा? चार, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, रेखा अकेले एक काम को सोलह दिन में कर सकती है और बीना उसी काम को बारह दिन में पूरा कर सकती है। रेखा से आरंभ कराते हुए वह एकांतर, एकांतर का मतलब अल्टरनेट बेटा, दिनों में काम करते हैं तो कार्य कितने दिन में पूर्ण हो जाएगा। तो वो कहता है देखिए Rekha alone can the complete a work sixteen days and the Beena alone a complete work, देखिए सेम work ट्वेल्व डेज। तो स्टार्टिंग विद द रेखा, फिर कहता है they work and alternate days, तो total work will be the complete in बेटा। तो अब एक बात बताइए, रेखा जो है बेटा, रेखा है, रेखा अकेले काम करती है तो उस काम को करने में सोलह दिन लगाती है बेटा। लेकिन बीना जो है यदि उसी काम को करे बेटा तो बीना उस काम को करती है तो वह कितने दिन में कर पाती है? बारह दिन में कर पाती है। तो आप देखिए काम दोनों के लिए समान है, जब समय लगा तो काम भी होगा। तो आप देखिए दोनों का एलसीएम लीजिएगा तो जो क्या निकल जाएगा, काम निकल जाएगा। तो आप कहेंगे एलसीएम कितना आएगा इनका, अड़तालीस आएगा। तो देखेंगे सोलह तिया अड़तालीस और बारह चौक अड़तालीस। ये क्या है बेटा, इनकी कार्य करने की स्पीड कह दो या कार्य क्षमता कह दो बेटा। तो अब एक बात बताइए, अब ये दोनों के दोनों अल्टरनेट काम करते हैं। अल्टरनेट का मतलब एक के बाद एक काम करते हैं। तो शुरुआत कौन करती है बेटा? रेखा। और रेखा के बाद कौन आएगी? बीना आएगी। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं दो दिन का काम, कितने दिन का काम बेटा? दो दिन का काम, क्योंकि दोनों दिन का काम पहले दिन रेखा ने फिर बीना ने, तो दो दिन का काम कितना हुआ होगा बेटा? चार तीन सात। तो आप बताइए एक पेयर दो दिन का था बेटा, तो कितना काम करता है? सात। सात काम हो पाता है, तो सात काम और करना कितना है बेटा? अड़तालीस। तो यदि मैं इस गुणा किससे कर लूं बेटा, सात सत्ते उनचास तो ज्यादा हो जाएगा, तो हम छह से गुणा कर लेंगे इधर और छह से गुणा इधर कर लेंगे, कोई आपत्ति नहीं। तो छह दो नहीं बारह दिन, तो बारह दिन में कितना काम हो चुका है? बयालीस काम हो चुका है। मगर बेटा बयालीस काम नहीं था, काम तो कितना अड़तालीस था। अब एक बात बताइए कितने पेयर बन चुके हैं? छह। आप कहेंगे पेयर क्या? बोले छह, छह पेयर बन चुके हैं दो दो दिन के बेटा, और दो दिन का कौन? रेखा और बीना बेटा। तो आप बताइए पेयर की शुरुआत कौन करता है बेटा? रेखा के द्वारा की जाती है, और छह पेयर कंप्लीट हो गए तो फिर दोबारा से रेखा काम करेगी बेटा। अभी कितना काम हो चुका है? बारह। बारह दिन में कितना काम हो चुका है? बयालीस काम हो चुका है। तो आप एक बात बताइए, बारह के बाद जब अगला दिन आएगा तो वो एक दिन का होगा, और एक दिन कौन करेगी बेटा? रेखा, क्योंकि पेयर की शुरुआत रेखा करती है बेटा। तो रेखा कितना काम करेगी बेटा? बयालीस काम हो चुका है, तो रेखा के द्वारा एक दिन कितना काम होता है बेटा? तीन। तो तीन और जोड़ लेंगे बेटा इसमें हम। जैसे ही तीन जोड़ेंगे तो ये एक दिन का काम है, तो कितने दिन हो गए? तेरह दिन। अब तेरह दिन में कितना काम हो चुका है बेटा? पैंतालीस। अब देखिए रेखा ने काम कर लिया है तो अब पैंतालीस काम हो चुका है। अब काम कितना बचा है? काम था टोटल अड़तालीस बेटा, कितना था? अड़तालीस। तो अड़तालीस में से कितना हो चुका है? देखिए पैंतालीस, तो शेष काम कितना बचा है? शेष काम तो आप कहेंगे पैंतालीस हो चुका है, अड़तालीस था तो शेष काम बचा है तीन। मगर इस तीन काम को कौन करेगी? जब रेखा कट चुकी है तो आगे कौन करेगी एक दिन का काम बेटा? चाहे एक दिन का बचा है या नहीं बचा है, मगर आएगी कौन करने? बीना। तो बीना की कार्य क्षमता कितनी है बेटा? आप बताइए चार है, तो तीन काम को करने कौन आएगा? चार के हिसाब से होगा। तो आप बताइए एक दिन तो पूरा लगेगा नहीं, तो यही इतने दिन आंसर आ जाएगा। अब बताइए यहाँ तक आने में कितने दिन लग चुके हैं पूरे प्रॉपर बेटा? तेरह दिन। तो तेरह दिन लग चुके हैं और चौदहवां दिन पूरा नहीं है, तो आप कहेंगे टोटल कितने दिन हो गए? तेरह सही तीन बटा चार दिन में ये कार्य हो सकता है अल्टरनेट के अनुसार, और यही इसका आंसर हो जाएगा। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? तेरह सही तीन बटा चार इसका करेक्ट आंसर। इस तरह का सवाल आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, वो कहता है एक पुरुष किसी कार्य को दस दिन में और एक महिला इसी कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकती है। तो बताइए कि एक पुरुष एक महिला प्रतिदिन एक साथ कार्य करके कार्य कितने दिन में पूरा कर सकते हैं बेटा। तो वो कहता है a man can finish the work ten days, a woman can finish the work twelve days, how many, how many days will be work be finished by man and women working together every day बेटा। तो उसने कहा आदमी जो था बेटा आदमी उस काम को कितने दिन में कर सकता है? दस दिन में। और बेटा महिला करे तो उसी काम को कितने दिन कर सकती है अकेले बेटा? बारह दिन में। तो काम दोनों के लिए समान है बेटा। तो काम मान लीजिएगा तो काम कैसा आएगा बेटा? एलसीएम निकाल कर बेटा। तो आप बताइए दस और बारह का एलसीएम कितना होता है बेटा? साठ होता है। तो साठ काम हो गया तो कार्य क्षमता निकालेंगे। कार्य करने की इन दोनों की कार्य क्षमता कितनी है? आदमी और पुरुष की। तो आप बताइए साठ काम हुआ दस दिन में तो एक दिन में कितना होगा छह? और बारह दिन में साठ हुआ तो एक दिन में कितना हुआ पाँच? तो कार्य क्षमता निकाल ली। अब वो कहता है दोनों को एक साथ मिलकर काम कराना है। तो काम तो अब भी कितना है? साठ ही है। और साठ काम को कौन करेगा? एक साथ बेटा। तो आप एक साथ कौन है? आदमी और आदमी के साथ महिला। तो दोनों एक साथ करेंगे तो दोनों की कार्य क्षमता कितनी है? ग्यारह। अब ग्यारह से हम भाग करेंगे तो देखिएगा कितनी बार जाए? ग्यारह पंजे पचपन, बचा कितना? पाँच। कितने में से? ग्यारह में से। तो ये इतने दिन लगेंगे तो आपका आंसर कितना आएगा? पाँच सही पाँच बटे ग्यारह। या आपको कितने रखा है? साठ बटे ग्यारह। तो साठ बटे ग्यारह इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह से देता तो इस तरह से कर लेते हैं, ऐसे दे रखा तो ऐसे कर लेंगे बेटा। आगे क्वेश्चन है बेटा अगला। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? ए किसी काम को चार दिन में पूरा कर सकता है, बी उसी काम को बारह दिन में पूरा कर सकता है। वे इस पर दो दिन तक साथ एक काम करते हैं करते हैं तो काम कितना कितना अंश शेष रह जाता है। काम नहीं पूछा है तो काम का कितना अंश शेष रह जाता है। तो अब एक बात बताइए, वो कहना चाहता है, देखिएगा, A can do this the work four day, देखिए four days, B in the twelve days, they work on it the together for two days, then the fraction of the work that will be the left बेटा इज बेटा। उसने कहा ए जो है चार दिन में पूरा कर सकता है, अकेला करे तो। बी जो है उसी काम को बारह दिन में पूरा कर सकता है। काम दोनों के लिए क्या है? बराबर है। तो आप पहले क्या मानेंगे? काम मानेंगे। तो काम कितना आएगा बेटा? बारह और चार का एलसीएम कितना होता है? बारह ही होता है। तो चार तिया बारह और बारह का ना बारह। तो ये क्या है बेटा इनकी कार्य करने की कार्य क्षमता बेटा, कार्य क्षमता है बेटा इसकी। तो अब एक बात बताइए, कार्य क्षमता निकाल ली बेटा। वो कहता है वे दो, दो दिन तक एक साथ काम करते हैं, तो ए प्लस बी कै दिन तक साथ काम करते हैं? दो दिन तक। तो दो दिन तक तो उन्होंने साथ काम किया। उसके बाद वो कहना क्या चाहता है, तो काम का कितना अंश शेष रह गया, इसका मतलब बाकी काम कितना रह चुका है इससे में बेटा। तो आप बताइए दो दिन तक तो एक साथ काम कर लिया, तो दो दिन तक किसने किया? इस ए ने और बी ने। तो एक ही कार्य क्षमता कितनी है? तीन, और इसकी कितनी है? एक। तीन और एक कितना होता है? चार। और चार के हिसाब से दो दिन का काम कितना होगा? आठ। तो आठ काम तो हो चुका है, तो बचा काम कितना है बेटा? बचा काम तो आप कहेंगे टोटल कितना था? बारह। बारह में से आठ हो गया, बचा कितना? चार। और कितने में से? बारह में से। तो आप कहेंगे कितना बचा है बेटा? एक बटा तीन। हिस्सा पूछा है बेटा फ्रैक्शन में बेटा, तो एक बटा तीन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल भारी नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है बेटा आपका, अनिल और विपिन एक साथ एक कार्य को पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि विपिन अकेला उसी कार्य को बीस दिन में पूरा कर सकता है। तो आपसे पूछता है अनिल अकेला कितने दिनों में उस पूरा कार्य को कर सकता है? वो कहता है Anil and Vipin together can the complete work fifteen days while Vipin alone can finish the twenty days. How many days can be the Anil alone the finish the work. आगे कहता है देखिएगा सवाल में पढ़ना जरूर है। अनिल है, अनिल के साथ कौन है बेटा? विपिन है, और ये दोनों के दोनों एक साथ काम करते हैं तो कितने दिन में कंप्लीट हो जाता है? पंद्रह दिन में। आगे कहता है बेटा लेकिन जब विपिन अकेला काम करने आता है तो विपिन उसी काम को कितने दिन में कर पाता है? बीस दिन में कर पाता है। तो दोनों के लिए काम देखिए बराबर है, तो काम निकाल लीजिएगा, और काम कितना आएगा बेटा? पंद्रह और बीस कैल्शियम कितना होता है? साठ। तो साठ काम हुआ पंद्रह के हिसाब से, तो एक दिन में कितना होगा बेटा? चार, और यहाँ बीस तिया साठ। तो ये क्या है बेटा? उनकी कार्य करने की कार्य क्षमता। अब देखिएगा आपसे ध्यान पर ध्यान रखिएगा, ये कितने जनों की है? दो जनों की, और ये कितने जनों की? अकेले जने की बेटा तीन है। तो आप एक बात बताइए, चार काम करते हैं और ये तीन करता है अकेला, तो इसकी कितनी होगी? ए प्लस बी की कार्य क्षमता कितनी है बेटा? चार है, और हाँ यहाँ पर कितनी है बी की? तीन। तो अनिल की कितनी होगी बेटा? एक ही तो होगी, क्योंकि तीन और एक चार होता है। अब तुमसे पूछा है अनिल उस शेष काम, अनिल अकेले उस काम को पूरा करे तो कितने दिन में पूरा कर पाएगा? तो अनिल के लिए भी काम कितने का है बेटा? साठ। अब साठ काम को अनिल करेगा, अनिल की कार्य क्षमता कितनी? एक है, और जब एक से इसको काटेंगे तो कितना आएगा बेटा? साठ ही आएगा। तो सिंपल सा है, कर सकते हैं बेटा, साठ दिन इसका आंसर आ जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा? वो कहता है ए और बी किसी कार्य को दस दिन में और बी और सी उसी कार्य को बारह दिन में और सी और ए उसी कार्य को छह दिन में पूरा कर सकते हैं बेटा। तो आप एक बात बताइए, ए प्लस बी एक काम पर जाते हैं और दस दिन लगाते हैं और काम पूरा हो जाता है। बी और सी उसी काम पर जाते हैं और बेटा कितने दिन लगाते हैं? बारह दिन, तो कार्य पूरा हो जाता है। और आगे कहता है सी और ए उसी काम पर जाएं तो बेटा छह दिन में पूरा कार्य कर पाएंगे। तो जब समय लग चुका है तो कोई ना कोई तो यहाँ काम होगा। तो काम कितना होगा? दस, बारह और छह का एलसीएम कितना होता है बेटा? तो आप कहेंगे साठ होता है। तो यहाँ छह और यहाँ पांच और यहाँ बेटा आप कह सकते हैं कितना आएगा? दस आएगा। ये क्या है? कार्य क्षमता बेटा। एक बात जरूर जानना, इधर हर व्यक्ति ने काम दो बार किया है, ए बी, बी सी और सी ए, तो हर व्यक्ति दो बार, जैसे ए एक बार बी के साथ आता है और ए जो एक बार सी के साथ आता है, इसका मतलब हर व्यक्ति दो बार काउंट है। तो आप कहेंगे कार्य क्षमता दो बार काउंट नहीं होती, कार्य क्षमता तो एक बार काउंट होती है। तो इन्हें तीनों को जोड़ लीजिएगा इन बेटा, तो आप कहेंगे टू ए प्लस बी और प्लस सी।
और बराबर कितने के बेटा? इधर भी तीनों को जोड़ लीजिएगा तो आप कहेंगे कितना आएगा? इक्कीस आएगा। और इक्कीस का जब इधर से दो से भाग करेंगे इक्कीस को तो आप कहेंगे ए प्लस बी और प्लस सी, तो ये कितना आ जाएगा? दस दशमलव पाँच आ जाएगा। इसका मतलब तीनों की कार्य क्षमता जो रियल में है वो दस दशमलव पाँच है। और आपसे क्या पूछा है? तो आपसे पूछा है ए अकेले, तो जिस से भी काम कराना चाहते हो उसकी कार्य क्षमता आपके पास होनी चाहिए। तो कार्य क्षमता किसकी होनी चाहिए? ए की। तो ए की कार्य क्षमता नहीं हमारे पास, A plus B plus C की है। तो ए की कार्य क्षमता निकालना चाहते हो बेटा, तो आप कहेंगे जब हम ए का मान निकालना चाहते हो तो ए की कार्य क्षमता पता होगी, तो हमारे पास किसकी वैल्यू रखनी पड़ेगी बेटा? बी सी की, और बराबर कितने के है? दस दशमलव पाँच। तो बी और सी की कार्य क्षमता आपके पास है बेटा, कितनी है? पाँच है। तो मैं यहाँ पाँच रख सकता हूँ। तो ए प्लस पाँच बराबर कितने के? दस दशमलव पाँच के। इसको इधर लाएंगे तो आप कहेंगे ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? पाँच दशमलव पाँच आ जाएगी। ये आपकी वैल्यू आ जाएगी। अब बताइए जब ए की कार्य क्षमता निकाल चुके हैं आप, ए से काम कराना, तो ए के लिए भी काम कितना है बेटा टोटल? साठ। और साठ काम को किससे कराना है? ए। ए की कार्य क्षमता आप निकाल चुके हो पाँच दशमलव पाँच। अब दशमलव हटाएंगे, ऊपर जीरो पहुंच जाएगा बेटा एक, तो पाँच से काटिए नीचे ग्यारह, और ऊपर कितना आएगा? एक सौ बीस। तो आप कह सकते हैं एक सौ बीस बटे ग्यारह आपका आंसर है। और ये किसका समय होगा? ए के द्वारा किया गया पूरा कार्य बेटा, और यही आपका आंसर हो जाएगा एक सौ बीस बटे ग्यारह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? ए, बी और सी अकेले अकेले एक कार्य को करने में क्रमशः बारह दिन, पंद्रह दिन और बीस दिन का समय लेते हैं। यदि वह चार दिन तक एक साथ कार्य मिलकर करते हैं तो कितना कार्य शेष बचा है? तो आप एक बात बताइए, चार दिन तक तो साथ किया, उसके बाद ही तो शेष कार्य पूछा है। तो अब एक बात बताओ, ए ने काम कितने दिन में पूरा कर सकता है बेटा? बारह दिन में। और बी अकेले उस काम को कितने दिन में पूरा कर सकता है? पंद्रह दिन में। और सी अकेले उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकता है बेटा? बीस दिन में। आप मुझे बताइए तो क्या निकालेंगे यहां पर? काम निकालेंगे। अब जब काम निकालेंगे तो बारह, पंद्रह और बीस का एलसीएम कितना होता है? साठ होता है। अब बताइए बारह से भाग करिए यहाँ पांच आएगा, पंद्रह से भाग करिए चार आएगा और यहाँ तीन आएगा। और ये क्या है बेटा? कार्य क्षमता है। अब तीनों की कार्य क्षमता आपने निकाल ली है, तो तीनों की कार्य क्षमता पांच चार तीन है बेटा। उसने कहा यदि वे कौन बेटा तीनों चार दिन तक साथ कार्य करते हैं तो ए प्लस बी और प्लस सी चार दिन तक कार्य करते हैं बेटा। कितने दिन तक? चार दिन तक। तो अब एक बात बताओ, ए कितना करता है? पांच चार नौ, और नौ और तीन कितना होता है? बारह। तो इसका मतलब तीनों ने एक दिन में कितना काम किया? बारह। और ये कितने दिन तक करना चाहते हैं? चार। तो बारह चौक अड़तालीस। इसका मतलब चार दिन में कितना काम हो चुका है? अड़तालीस। तो अड़तालीस काम हो चुका है, साठ में से तो बचा काम कितना है बेटा?
बचा काम। अब बचा काम है साठ में से अड़तालीस जाएगा तो बारह है। अब बारह काम बचा है बेटा, कितने में से? साठ में से। और जब हम इसे भाग कर देंगे तो आप कहेंगे बचा हुआ हिस्सा कितना आएगा? एक बटा पांच। इसका मतलब एक बटा पांच हिस्सा बचा है जो काम अभी रहा है बेटा, और यही इसका आंसर हो जाएगा, एक बटा पांच इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? एक छात्रावास में 35 विद्यार्थियों के लिए 27 दिन का भोजन उपलब्ध है। अब 45, देखिए 45 विद्यार्थियों के लिए यह भोजन कितने दिन के लिए पर्याप्त होता है? तो आप जानते हैं एम वन गुणा डी वन बराबर होता है एम टू और डी टू। इसका यह मतलब होता है इन व्यक्ति ने डी वन समय में कार्य किया और इन्हीं व्यक्ति ने, दूसरे व्यक्ति ने डी टू, डी टू समय में कार्य किया, और कार्य दोनों के लिए क्या है? बराबर है। तो ये आप एक फॉर्मूला लगा सकते हैं बेटा। अब देखिए क्या कहता है, 35 विद्यार्थी थे और 35 विद्यार्थी 27 दिन में भोजन को खा सकते हैं। अब वो कहता है, तो वो कहना चाहता है 45 विद्यार्थी उस भोजन को कितने दिन में खा सकते हैं, तो यही तो पूछ रहा है। तो 9 से भाग कर दो, 9 पंजे 45 होता है, 9 तिया 27, और 5 से इसे भाग कर दो, पाँच सत्ते इक्कीस। तो आप कह सकते हैं कि कितने दिन में पूरा कंप्लीट कार्य कर सकते हैं 45 विद्यार्थी बेटा? 21 दिन में। यही इसका आंसर हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? 21 दिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा? एक्स और वाई मिलकर किसी काम को 10 दिन में पूरा कर सकते हैं, वाई और जेड मिलकर उसी काम को 15 दिन में पूरा कर सकते हैं, और जेड और एक्स उसी काम को 12 दिन में पूरा कर सकते हैं। तो आपसे किसके बारे में पूछा है? जेड के बारे में। तो बेटा जिसके बारे में पूछा है उसकी कार्यक्षमता आपके पास होनी चाहिए। तो पहले तो हम निकालते हैं सबकी बेटा, एक्स प्लस वाई एक साथ किसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं? 10 दिन में। और वाई और जेड बेटा, वाई और जेड जो है उसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं? 15 दिन में पूरा कर सकते हैं। आगे कहता है जेड और एक्स उसी काम को बेटा 12 दिन में पूरा कर सकते हैं। अब देखिए सबके लिए क्या लगा है? समय लगा है। तो समय लगा है तो बेटा कोई ना कोई तो क्या होगा, काम जरूर होगा। बिना काम के समय कैसे लग जाएगा बेटा? तो अब देखिए 10, 15 और 12 का एक काम मान लीजिए इनका एलसीएम 60 होगा, तो कार्य क्षमता निकालेंगे, यहाँ 6 आएगा, यहाँ 4 आएगी, क्योंकि 15 से 60 को भाग करेंगे 12 पंजे 60 होता है। और ये एक एक दिन की कार्य क्षमता निकाल चुके हैं आप, तो कार्य क्षमता आप निकाल चुके हैं बेटा। अब आगे कहता है तो आप यहाँ देख पाएंगे बेटा एक्स हर, देखिए एक्स दो बार काम करता है, एक बार वाई के साथ एक बार जेड के साथ, तो हर व्यक्ति दो बार कार्य कर रहा है बेटा, और कार्य क्षमता एक बार काउंट की जाती है। तो इन तीनों को हम जोड़ेंगे तो यहाँ क्या आएगा, दो एक्स प्लस वाई और प्लस जेड, और इनकी कार्य क्षमता जोड़ेंगे तो कितनी आएगी बेटा, छः चार दस पंद्रह होती है, और पंद्रह को हम दो से भाग करेंगे तो आप कहेंगे कितना है, X plus Y plus Z, और ये कितनी आ जाएगी बेटा? सात दशमलव पाँच। ये कार्य क्षमता किसकी है? तीनों की, रियल कार्य क्षमता तीनों की है बेटा। मगर हमसे तीनों का नहीं पूछा है, हमसे जेड का काम पूछा है, तो जेड की कार्य क्षमता आपके पास होनी चाहिए। तो जेड की वैल्यू निकालने के लिए आपको किसका मान रखना पड़ेगा? एक्स और वाई का। और एक्स और वाई की कार्य क्षमता कितनी है? छह है। तो आप कहेंगे छह प्लस जेड और बराबर कितने के? सात दशमलव पाँच के। इसको इधर ले जाएंगे तो जेड की प्रॉपर वैल्यू कितनी जाएगी? एक दशमलव पाँच। तो ये जेड की कार्य क्षमता किसकी है बेटा? जेड की बेटा। अब जेड जो है किस रफ्तार से कार्य करता है? एक दशमलव पाँच की रफ्तार से। अब वो कहता है यदि वह साठ काम करे इसी रफ्तार से, इसी कार्य क्षमता से, कौन बेटा? जेड। तो जेड की कार्य क्षमता नीचे रख देंगे एक दशमलव पाँच, तो दशमलव हटाएंगे ऊपर जीरो आ जाएगा बेटा, और पंद्रह चौका साठ। इसका मतलब पूरा कार्य होने में कितने दिन लगेंगे? साठ, सॉरी चालीस दिन। और यही आपसे पूछा था, तो जेड के द्वारा पूरा कार्य कितने दिन पूरा हो जाएगा? चालीस दिन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ए अकेले एक घर को 35 दिन में पेंट कर सकता है, बी अकेले उस घर को 70 दिन में पेंट कर सकता है, और सी के साथ, तो सी के साथ कौन बेटा? दोनों का साथ है बेटा। उन्होंने, उन्होंने क्या मतलब ए और बी ने बेटा, बी ने कार्य केवल 10 दिन में पूरा कर लिया, तो सी अकेले उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर पाएगा बेटा? तो बड़ा अच्छा सवाल है। ए अकेले कार्य को करे तो कितने दिन में पूरा कर सकता है? 35 दिन में। और बी अकेले कार्य को पूरा करे तो कितने दिन में कर सकता है बेटा? 70 दिन में। आगे कहता है सी के साथ, तो सी का साथ किसने लिया? दोनों ने बेटा, A plus B plus C. यदि ये सात कार्य करते हैं तो कार्य कितने में पूरा हो जाता है? दस दिन में पूरा हो जाता है। अब मैं आपसे कहता हूं, देखिए यहां पर आपका लिखा है बेटा, अब ये बताइए इनका क्या निकालेंगे? एलसीएम निकालेंगे। तो आप बताइए एलसीएम कितना हो जाएगा इनका? सत्तर हो जाएगा। इन तीनों से कटने वाली संख्या कितनी है? तो पैंतीस दूनी सत्तर, और यहाँ कितना है? एक आएगा, और यहाँ कितना आएगा बेटा? सात आएगा। ये क्या है इनकी कार्य करने की क्षमता होती है बेटा। तो आप इस काम को एलसीएम से निकाल सकते हैं बेटा, तीनों का एलसीएम निकाल लीजिएगा बेटा। अब आपसे पूछा है सी अकेला, तो सी की कार्य क्षमता हमको चाहिए, तो सी की कार्य क्षमता हमको चाहिए तो पहले ए प्लस बी की होनी चाहिए। तो ए की कितनी है बेटा? दो, और बी की कितनी है? एक है। तो दो और एक कितना होता है बेटा? तीन, और तीन इधर है, उधर जाकर बेटा ये घट जाएगा सात में से, तो सी की कितनी आ जाएगी बेटा? सात माइनस के तीन, तो सी की अकेली कार्य क्षमता कितनी आ जाएगी? चार। ये केवल की केवल सी की कार्य क्षमता है बेटा, चार है। अब उस सी से पूरा काम कराना है तो पूरा काम सी के लिए भी कितना है बेटा? सत्तर काम है, और ये सी से कराया जाएगा तो सी की कार्य क्षमता कितनी है? चार, और यही आपका आंसर हो जाएगा सत्तर बटे चार, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? एक्स और वाई मिलकर किसी कार्य को 45 दिन में पूरा कर सकते हैं तथा वाई अकेले उस कार्य को 180 दिन में पूरा कर सकता है, तो एक्स अकेले उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर पाएगा? तो अब एक बात बताइए, एक्स था और एक्स के साथ वाई है बेटा, दोनों के दोनों 45 दिन में पूरा कर सकते थे बेटा। अब उसने कहा अकेले किससे करवाना है? वाई से, तो इसको करने में कितना दिन लगेंगे? 80। तो बेटा समय दोनों 180 बेटा। अब समय दोनों ने लगाया है तो समय लगा है तो कोई ना कोई तो यहाँ क्या होगा बेटा? work होगा, काम होगा, नहीं होगा। अब काम कैसे निकालें? 45 और 180 का एलसीएम कितना होता है? 180 होता है बेटा। अब 45 से भाग करेंगे कितनी बार जाएगा बेटा? चार, और यहाँ कितनी बार जाएगा? एक आएगा। तो दोनों की कार्य क्षमता हमने निकाल ली, x प्लस वाई की कितनी है? चार है, और वाई की केवल कितनी है? एक है। और आपको काम किससे कराना है? एक्स से कराना है। तो आप बताइए एक्स प्लस वाई बराबर कितने के हैं कार्य क्षमता? चार। तो वाई की कार्य क्षमता यहाँ रख दो कितनी है? एक है, और एक इधर जाकर माइनस होगा तो एक्स की कार्य क्षमता कितनी हो जाएगी? तीन हो जाएगी। तो आप कह सकते हैं कि एक्स की जो रफ्तार है तीन काम करने की है एक दिन में बेटा। तो आप बताइए टोटल काम तो इसके लिए भी 180 रहा होगा। 180 काम को कौन करेगा बेटा? एक्स। और एक्स जब करेगा तो अपनी कार्य क्षमता से करेगा, और एक्स की कार्य क्षमता कितनी है? तीन, और तीन से जब हम भाग करेंगे तो एक्स ने पूरा कार्य करने में कितने दिन लगा? तो आप कहेंगे साठ, एक साठ दिन लगा, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? ए, बी और सी एक कार्य को पूरा करने के लिए दिया जाता है। आगे कहता है ए, बी और सी के द्वारा लिया गया समय का अनुपात, time का रेशियो है बेटा ए, बी और सी। तो इन तीनों का समय का अनुपात दिया है बेटा। क्या दिया है? समय का अनुपात। समय का अनुपात कितना है बेटा यहाँ? चार, तीन और छह है। तो वो कहता है उनके कार्य कुशलता का अनुपात, कार्य कुशलता का मतलब उनकी कार्य क्षमता का अनुपात पूछा है। और आपको ये पीछे बताया गया है समय, और देखिए, और आपस में ये कार्य क्षमता इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, कार्य क्षमता बेटा। तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब नहीं कि इसे उल्टा लिख दें, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है जो समय दिया है तो समय देखिए इसके नीचे क्या था, एक है, समय दिया है तो कार्य क्षमता निकालना तो इसका उल्टा कर दीजिएगा, तो एक ऊपर पहुंच जाएगा और चार नीचे आ जाएगा। तो अब एक बात बताइए, समय दिया है तो कार्य क्षमता निकालनी तो इसे भी उल्टा कर दीजिएगा, एक बट्टा तीन, क्योंकि हर नंबर के नीचे एक होता है और इसके नीचे भी एक है बेटा, तो यहाँ क्या आ जाएगा, एक बट्टा छह हो जाएगा। तो ये अनुपात है, आप ये जानते हैं अनुपात कभी भी रेशियो में नहीं, बटे में नहीं होता है, अनुपात कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होता है। तो इसको एक पूर्ण नंबर बनाना है बेटा, तो आप जानते हैं चार, तीन और छह का एलसीएम कितना होगा, बारह होगा। अब यहाँ बारह बनाने के लिए बेटा यहाँ कितने गुणा करेंगे, एक बटा चार को बारह बनाना, तीन से नीचे और तीन से ऊपर, और यहाँ चार से नीचे गुणा करेंगे और चार से ही ऊपर गुणा करेंगे। और यह कितने से बेटा? दो से नीचे गुणा करेंगे तो दो से ही ऊपर गुणा करेंगे। अब नीचे तो बराबर होगी, रेशियो में बराबर चीजें कट जाती हैं। तो आप बताइए क्या आएगा बेटा? तीन अनुपात चार अनुपात दो, और यही आपसे पूछा गया है। तो ये किसका अनुपात होगा? कार्य करने की क्षमता का अनुपात होगा। तो आप बताइए तीन चार दो, तीन चार दो बेटा, यही इसका आंसर हो जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? डी अकेले किसी कार्य को 20 दिन में पूरा कर सकता है और ई अकेले, तो डी है अकेले कार्य को करे तो कितने दिन में पूरा कर सकता है? 20 दिन में पूरा कर सकता है। और ई जो है अकेले कार्य को करता है तो 25 दिन में पूरा कर सकता है बेटा। तो आप देखिए दोनों ने, इसने 20 दिन लगाए, इसने 25 दिन लगाए, तो यहाँ क्या लग चुका है? समय लग चुका है। और समय लगा है तो कोई ना कोई तो क्या होगा बेटा? काम होगा। अब देखिए काम निकालिए, 20 और 25 का एलसीएम कितना होता है? 100। मानने को आप यहाँ कुछ भी मान सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा सवाल पर बेटा। तो आप कहेंगे जब 20 से हम 100 को काटेंगे तो कितनी बार जाएगा? 5 बार, और 25 चौका 100। तो इसका मतलब इन दोनों की कार्य क्षमता आप निकाल चुके हैं, कार्य करने की क्षमता। पहला 5 करता है तो दूसरा 4 करता है। अब वो कहता है वह देखिए यदि वे 8 दिन तक एक साथ काम करते हैं तो शेष काम का अंश कितना है बेटा? तो पहले डी और ई को एक साथ कितने दिन काम कराओ? 8 दिन काम कराओ। तो एक दिन में ये कितना करता है? 5, और ये एक दिन में 4 है, तो 5 4 कितना होता है? 9। अब 9 अट्ठे कितना होता है बेटा? 72। तो हम कह सकते हैं कि बहत्तर काम, बहत्तर काम हो चुका है और बचा काम कितना है? तो 100 में से 72 हो चुका है। तो आप कहेंगे बचा हुआ कार्य बेटा, जो बचा है काम कितना है बेटा? तो आप बताइए बचा कितना है? 28, और कितने में से? 100 में से। अब 4 से काट सकते हैं, 4 सत्ते 28 और नीचे 25 आएगा। इसका मतलब जो आपका शेष काम बचा है वो सात बटे पच्चीस बचा है और यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? कुछ व्यक्ति किसी कार्य को 90 दिन में पूरा कर सकते हैं, यदि 10 व्यक्ति कम कर दिए जाएं तो कार्य को पूरा करने में 10 दिन अधिक लगते हैं, तो शुरुआत व्यक्तियों की संख्या कितनी है बेटा? तो आप बताइए कितने व्यक्ति थे? कुछ व्यक्ति, तो कुछ व्यक्ति का मतलब हमें नहीं पता। अब एक बात बताओ, तो हमने मान लिया कितने व्यक्ति थे? एक्स व्यक्ति थे, और कै दिन में पूरा कर सकते थे?
नब्बे दिन में पूरा कार्य कर सकते तो ये क्या हो गया बेटा? काम हो गया। क्योंकि आदमी है, समय लगा है तो काम ही तो कर पाया होगा। अब उसने कहा दस व्यक्ति कम कर दिए जाएँ तो व्यक्ति नहीं पता था हमें कितने हैं। तो हमने कहा हमारे पास कितने व्यक्ति थे बेटा? एक्स थे। एक्स में से दस कम कर दिए तो एक्स माइनस के कितना हो गया? दस हो गए। तो उस कार्य को करने में दस दिन का ज़्यादा समय लगता है। तो पहले कितने दिन लग रहा था? नब्बे। और नब्बे से दस दिन ज़्यादा करेंगे तो कितने दिन हो जाएँगे बेटा? सौ दिन में हो पाएगा आप काम वो बेटा। बस सोल्व कर दीजिएगा। एक ज़ीरो से ये, एक ज़ीरो, क्योंकि दोनों का काम बराबर है बेटा। तो यहाँ कहेंगे नो एक्स और यहाँ आएगा बेटा दस एक्स और सौ आ जाएगा। इसको इधर लाएँगे तो एक्स की वैल्यू कितनी जाएगी बेटा? सौ आ जाएगी। इसका मतलब शुरुआत में व्यक्तियों की संख्या कितनी थी? सौ थी। तो आपसे यही तो पूछा शुरुआत में कितने व्यक्ति थे बेटा? तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? सौ। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? ए किसी कार्य को नौ दिन में पूरा कर सकता है। बी ए से 80 परसेंट अधिक कुशल है। कौन बेटा? बी जो है, किससे? ए से। ए से 80 परसेंट अधिक कुशल है। अधिक लिखा है बेटा, अधिक कुशल है बेटा। इसका मतलब जितना ये काम करता है उससे ये 80 परसेंट ज़्यादा करेगा तो ये कितना होगा? 180 होगा। दोनों का रेशियो बनाइए बेटा, तो यहाँ क्या आएगा? पाँच आएगा और यहाँ क्या आएगा? नौ आएगा। तो इसका मतलब ये क्या है? दोनों के कार्य करने की क्षमता है बेटा, कार्य क्षमता, इफिशियंसी का रेशियो है बेटा। तो कार्य क्षमता कितनी है? नौ और पाँच है। अब सवाल में क्या दिया है? ए किसी काम को नौ दिन में पूरा कर सकता है, इसका मतलब ए ने पूरा काम नौ दिन में कर लिया। अब ए एक दिन में कितना करता है बेटा? क्योंकि कार्य क्षमता एक दिन की होगी बेटा, एक दिन में कितना करता है? पाँच करता है। तो इसका मतलब इसने नौ दिन में पूरा कर लिया। तो आप काम निकाल सकते हैं बेटा किसी के द्वारा भी। तो ए ने पाँच के हिसाब से नौ दिन में कर लिया, तो आप कहेंगे नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस ही काम होगा तभी तो नौ दिन में हो पाएगा बेटा पाँच के हिसाब से। अब वो कहता है यदि वह दोनों मिलकर उस कार्य को करें तो कितने दिन में लगाएँगे? तो इसका मतलब काम यह है, और इस काम को किससे कराना है बेटा? ए और प्लस बी से कराना है। तो ए और बी की कार्य क्षमता कितनी है बेटा? पाँच और नौ कितना होता है? चौदह। यही इसका आंसर हो गया। इसका मतलब पैंतालीस बटे चौदह दिन में पूरा काम हो जाएगा ए और बी के द्वारा। तो आपका आंसर ये क्या हो जाएगा? पैंतालीस बटे चौदह। इतना बड़ा सवाल है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा? उसने कहा यदि ए अकेले किसी कार्य को 20 दिन में पूरा कर सकता है और बी अकेले उस कार्य को 30 दिन में पूरा कर सकता है, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो आपके डाटा के अनुसार क्या दिया है बेटा? ए कितने दिन में पूरा कर सकता है? 20 दिन में।
और बी जो है वो कितने दिन में पूरा कर सकता है बेटा? तीस दिन में। तो इसने भी काम पूरा कर लिया, इसने भी काम पूरा कर लिया, तो काम होगा तभी तो पूरा हुआ होगा। तो काम कितना मान लो बीस और तीस से कटने वाली संख्या साठ होती है, तो बीस या साठ, और देखिए यहाँ कितना जाएगा, तीस दूनी साठ होता है। तो ये क्या है बेटा, इनकी कार्य करने की कार्य क्षमता होती है बेटा। आगे क्या कहता है बेटा, ध्यान से देखिएगा। आगे क्या कहा उसने, पहला ऑप्शन क्या है, ए और बी की कार्य क्षमता का अनुपात कितना है। ए और बी की कार्य क्षमता का अनुपात पहले स्टेटमेंट में क्या दिया है, तीन अनुपात दो। तो आप कहेंगे ए और बी की कार्य क्षमता कितनी है, तीन अनुपात दो दे रखी है। इसका मतलब इस सवाल के हिसाब से ये वाला स्टेटमेंट सही है। फिर आगे कहता है ए और बी एक साथ कार्य करें तो वह बारह दिन में आएंगे बेटा। तो हम देख लेते हैं करके, साठ काम को ए और बी से करा दो, तो ए और बी की कार्य क्षमता कितनी है बेटा, तीन और दो कितना होता है पांच, क्योंकि पांच के हिसाब से करेंगे बेटा कितने दिन लगाएंगे, बारह दिन। इसका मतलब हमारे सवाल के हिसाब से पहला स्टेटमेंट जो सही है और इस सवाल के हिसाब से दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, क्योंकि यहाँ भी बारह दिन आया, हमारा भी बारह दिन आया, और यहाँ भी रेशियो वही आया जो रेशियो ऊपर बेटा दे रखा है बेटा। तो अब एक बात बताइए, तो आप ऑप्शन क्या मारेंगे, तो कहेंगे ए और बी दोनों के दोनों, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बड़ा अच्छा सवाल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, मोहित और रोहित ने चौवालीस सौ में चौवालीस सौ में एक काम हाथ में लिया। मोहित अकेले उस काम को दस दिन में कर सकता है और रोहित अकेले उस काम को पंद्रह दिन में कर सकता है। यदि वे एक साथ काम किए तो उन्होंने उन्हें प्राप्त होने वाली राशि का अंतर ज्ञात करिए बेटा। आपसे ये पूछा गया है। बड़ा अच्छा सवाल है बेटा, तो ध्यान रखिएगा। मोहित और और देखिए मोहित और रोहित ने कितने रुपए में काम को हाथ में लिया बेटा, चार हजार चार सौ रुपए में हाथ में लिया। तो मोहित अकेले उस काम को कितने दिन में करता है बेटा, मोहित बेटा दस दिन में पूरा कर लेता है। और आगे कहता है रोहित जो है बेटा, रोहित उसे काम को कितने में करता है, पंद्रह दिन में पूरा कर लेता है। अब देखिएगा, मैंने कहा दस दिन में और पंद्रह दिन में, आगे देखिए दोनों का काम निकाल लीजिएगा, काम कितना आएगा बेटा, तो एलसीएम कितना हो गया तीस। तो आप बताइए इसने कितना काम किया होगा, तीन की रफ्तार से, इसने दो की रफ्तार से। तो वो कहता है भाई एक साथ काम करते हैं और उन्हें प्राप्त होने वाली राशि में उनका अंतर ज्ञात करिए बेटा। तो अब एक बात बताओ बेटा, तो जो जैसी रफ्तार से काम करेगा वैसा उसको पैसा बटेगा बेटा। तो मैं आपसे कहूं कि दोनों का अनुपात कितना है बेटा, तीन और दो, ये किसका अनुपात है? कार्य करने की कार्य क्षमता का अनुपात है। तो आप बताइए कार्य क्षमता का अनुपात ये है तो धन का अनुपात भी यही होगा राशि का, इसी राशि, इस अनुपात में राशि बटेगी बेटा। तो आप कहेंगे मेरे हिसाब से तीन मिलेगा तो दूसरे को दो मिलेगा, तीन और दो कितना होता है? पांच होता है। और सवाल में कितना है बेटा? चार हजार चार, चार हजार चार सौ बेटा। अब पांच से भाग करेंगे बेटा तो पांच से जब भाग करेंगे पांच अट्ठे चालीस होता है और पांच अट्ठे चालीस होता है, तो एक की वैल्यू कितनी आई बेटा? आठ सौ अस्सी। अब पूछा गया है बेटा, अंतर पूछा है, तो दोनों की धनराशि में अंतर कितने का है बेटा? एक का, और एक की वैल्यू कितनी है? आठ सौ अस्सी। तो यही इसका आंसर हो जाएगा, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा? ए और बी मिलकर किसी कार्य को अड़तालीस दिन में पूरा कर सकते हैं बेटा। इसका मतलब क्या है? ए और बी एक साथ काम करें तो पूरा कार्य अड़तालीस दिन में पूरा हो जाएगा बेटा। आगे कहता है ए बी से चार गुना अधिक तेज है बेटा। ए जो है बी से चार गुना अधिक तेज है, तो इसका मतलब क्या है बेटा? ये एक काम करता है तो ये कितना काम करता है? चार काम करता है बेटा, यही तो कहना चाहता है। आगे कहता है बेटा, उसने कहा बेटा ए बी से चार गुना अधिक कार्यकुशल है बेटा। अब कहता है, आगे कहता है बी अकेले कार्य को कर कितने दिन में पूरा कर पाएगा? तो मैं आपसे कहूं देखिएगा, ये एक दिन में एक करता है, ये एक दिन में चार करता है, तो दोनों ने अड़तालीस दिन में पूरा किया, तो आप बताइए अड़तालीस गुणा पांच काम होगा। अब वो कहता है बी अकेले, तो बी की कार्य क्षमता कितनी है बेटा? यहां पर एक है, तो बी की कार्य क्षमता एक है तो एक से करा लो बेटा। तो आप बताइए काम ये था और बी करेगा तो बी की कार्य क्षमता रख दो, आठ पंजे चालीस, पांच चौक बीस, और बीस और चार कितना होगा बेटा? चौबीस हो जाएगा। इसका मतलब कितने दिन आंसर आ जाएगा बेटा इसका? दो सौ चालीस दिन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं बेटा, क्योंकि जो सवाल हल्के हैं उसे तो आप कर भी सकते हैं, कोई भारी नहीं है बेटा। दो व्यक्ति ए और बी अलग अलग काम करके किसी भवन को छह घंटे और दस घंटे में स्वच्छ रूप स्वच्छ कर देते हैं बेटा। वह बारी बारी एक एक घंटे के लिए अंतराल पर कार्य करते हैं, तो आठ बजे, सुबह आठ बजे एक कार्य करना आरंभ करता है, तो वह कार्य कितनी देर में समाप्त हो जाएगा? तो आप एक बात बताइए, ए जो है छह घंटे उस भवन को साफ कर सकता है, बी जो है दस घंटे में उस भवन को साफ कर सकता है। तो देखिए दोनों के लिए काम तो एक ही है बेटा, तो काम मान लीजिएगा अपने हिसाब से, तो जो छह और दस से कट जाए तो आप बताइए कितना होगा? तीस होगा। तो कार्य क्षमता निकालिए, तो यहाँ कितना आएगा? पांच, और यहाँ क्या आएगा? तीन। तो ये क्या है बेटा? इनकी कार्य करने की क्षमता है बेटा। अब उसने कहा ये अल्टरनेट बारी बारी से काम करते हैं एक एक घंटे के लिए बेटा। और शुरुआत कौन करता है? ए। और क्या बजे करता है? आठ बजे। तो ए ने शुरुआत करी, फिर अगले घंटे बी आएगा। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं दो घंटे में कितना काम हुआ बेटा? आठ काम हुआ। कितना? पांच और तीन आठ हुआ। और करना कितना है बेटा? हमें तीस करना है। तो आप कहेंगे देखिए अब मैं आपसे कहूं कितनी बार, चार बार ज्यादा हो जाएगा, तो तीन बार बेटा, तीन बार यहां गुणा करेंगे तो तीन बार इधर गुणा करेंगे, तो छह घंटे में कितना काम हो चुका है? आठ तिया चौबीस बेटा, चौबीस काम हो चुका है। अब कितने पेयर कंप्लीट हो चुके हैं? तीन पेयर कंप्लीट हो चुके हैं। पेयर का मतलब ए बी, फिर ए बी और फिर ए बी बेटा, तो तीन पेयर कंप्लीट हो चुके हैं। तो इसका मतलब फिर पेयर की शुरुआत कौन करता है? फिर ए करता है, तो ए फिर अपना काम करेगा। तो ए जो करेगा वो कितने घंटे काम करेगा? एक घंटे। कौन करेगा? ए बेटा। तो एक घंटे में ए कितना करता है बेटा? पांच। तो पांच काम और करा दो बेटा। इधर काम कितना हो जाएगा? उनतीस काम हो जाएगा। और इधर time कितना हो जाएगा बेटा? सात घंटे। आप इसका मतलब सात घंटे पूरे पूरे यहां लग चुके हैं। तो अब एक बात बताइए, सात घंटे में कितना काम हो चुका है? उनतीस काम। मगर काम था बेटा कौन? इकत सॉरी तीस था। तो बचा काम कितना है बेटा? एक। और बचा काम को कौन करेगा? बचे काम को कौन करेगा बेटा? तो आप मुझे बताइए, ए तो कर चुका है, फिर इसके साथ अगला घंटे कौन काम करता है? बी। जब ए कर चुका है तो बी करेगा, और बी की कार्य क्षमता कितनी है? तीन। इसका मतलब बी जो करेगा बचे काम को तीन की रफ्तार से करेगा, तो एक बटा तीन घंटा और लगेगा। और पहले कितने घंटे लग चुके हैं? सात। तो आप कह सकते हैं कि जो आपका आंसर आएगा वो कितना आएगा बेटा? सात सही एक बटा तीन घंटा प्रॉपर, एक के बाद एक करने के बाद इतने घंटे में कार्य पूरा हो जाएगा। तो आप बता सकते हैं सात सही एक बटा तीन घंटे प्रॉपर इसका आंसर हो जाएगा। तो ये इसका बी आंसर आ जाएगा बेटा। देखिए अगला क्वेश्चन है बेटा आपका, अंजू जो है बिट से तीस परसेंट अधिक सक्षम है बेटा। तो अंजू जो है किससे बेटा? बिट से। अंजू किससे बेटा? बिट से तीस परसेंट अधिक सक्षम है। तो ये सौ काम करेगा तो बेटा ये तो ये कितना काम करेगा? एक सौ तीस। और दोनों का अनुपात कितना आएगा? तेरह अनुपात दस आएगा। ये अनुपात किसका है? कार्य क्षमता का अनुपात है, कार्य क्षमता का अनुपात है। आगे क्या कहता है, तो एक साथ काम करते हुए वह उस कार्य को पूरा करने में कितना समय लेंगे यदि अंजू अकेले उस कार्य को तेईस दिन में पूरा कर लेती है। तो अंजू की कार्य क्षमता कितनी है बेटा? तेरह है। और अंजू ने पूरा कार्य तेईस दिन में कर लिया, तो तेईस दिन में पूरा करा है, तो आप बताइए एक दिन में कितना करती है? तेरह। तो दो दिन में बेटा तेरह से गुणा दो गुणा कर देंगे और कितना आएगा? तेईस दिन तक पूरा हुआ है तो आप कहेंगे तेईस गुणा तेरह काम होगा बेटा, क्योंकि समय लगेगा और किस रफ्तार से किया तो बेटा काम निकल जाएगा। इसका मतलब टोटल काम कितना हो जाएगा? तेईस गुणा तेरह हो जाएगा। अब तेईस गुणा तेरह काम को वो किससे कराना चाहता है? दोनों से कराना चाहता है। अब दोनों कौन है? ए और बी। तो ए की कार्य क्षमता कितनी है? तेरह, और बी की कितनी है? दस। तो दोनों से कराएँगे बेटा तो दोनों की कार्य क्षमता नीचे रख दो, तो आप बताइए कितना आएगा? तेईस, और तेईस से तेईस कट जाएगा। इसका मतलब दोनों के दोनों कितने दिन में पूरा काम कर सकते हैं? तेरह दिन में। और यही आपसे पूछा गया था। पहला आंसर यही हो जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा? अंशु, स्वाति और रजनी एक साथ काम करते हुए किसी काम को चार दिन में पूरा कर सकते हैं बेटा। अंजू है, अंजू, स्वाति और कौन है बेटा? रजनी। यहां पर बेटा रजनी है, किसी काम को एक साथ करते हुए कितने दिन में पूरा कर लेती हैं? चार दिन में पूरा काम को कर लेती हैं। हालांकि अंशु को अकेले काम करने में नौ दिन का समय लगता है। तो अंशु को उस काम को करने में अकेले नौ दिन का समय लगता है, अकेले उस काम को करे बेटा। और उसने कहा स्वाति को उस काम को करने में अकेले बारह दिन का समय लगता है बेटा। तो काम सबका सेम ही है, मगर time सबका अलग अलग, क्योंकि हर व्यक्ति की कार्य क्षमता अलग अलग होती है। तो अब एक बात बताइए, तो सबका समय लग चुका है, क्या लग चुका है बेटा? समय। तो कोई ना कोई तो काम होगा, तो काम निकाल लीजिएगा बेटा। अब काम कैसे निकलेगा? इनका एलसीएम निकालेंगे। तो आप कहेंगे एलसीएम कितना आएगा? छत्तीस, चार नौ और बारह का एलसीएम क्या होता है? छत्तीस। तो नौ चौक छत्तीस। अब देखिएगा यहाँ कितना आएगा? नौ चौक छत्तीस होता है, बारह तिया छत्तीस होता है। तो आपको पता है कि तीनों की कार्य क्षमता नौ है, और जिसमें से अंजू की कितनी है? चार है, और स्वाति की कितनी है? तीन है। तो बेटा तीनों की कितनी है? नौ है। तो इसकी कितनी होनी चाहिए बेटा? दो होनी चाहिए। किसकी है? रजनी की। अब ये पूछता है कि रजनी उस काम को पूरा कार्य करे तो कितने दिन करेगी बेटा? तो काम तो रजनी के लिए भी सेम होगा, तो काम कितना है? छत्तीस, और छत्तीस किस रफ्तार से हो? दो की रफ्तार से। तो आप कहेंगे तो कितने दिन लगेंगे? अट्ठारह दिन। और यही आपका आंसर हो जाएगा बेटा, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नुमन, देखिए ये बहुत अच्छा सवाल है बेटा, ध्यान से करना है बेटा। नुमन चार बटा पांच समय में बेटा गगन से आधा काम करता है बेटा। गगन से क्या करता है बेटा? आधा काम करता है। तो पहला क्या होगा बेटा? गगन होगा, फिर क्या है बेटा? नुमन। देखिएगा पहले क्या मान लीजिएगा? समय, समय है, और फिर क्या मानिए बेटा? काम।
तो इसका मतलब उसने कहा गगन से गगन से आधा काम करता है नुमन चार बटा पांच समय में, तो किसके चार बटा पांच समय में मान लीजिएगा गगन ने एक काम किया और उसे एक काम करने में कितना समय लगा, एक, तो वो कहता है जितना समय गगन को लगा उसका कितना भाग बेटा, चार बटा पांच भाग नुमन को लगता है। तो समय इसका कितना बेटा, एक है, तो इसका चार बटा पांच निकालेंगे तो यहाँ क्या लिखा होगा, चार बटा पांच ही लिखा होगा बेटा। आप मान कुछ भी सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप यहां पर एक ना मानकर आप क्या मान लो, कुछ भी मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है बेटा। अब वो कहता है एक समय का चार बटा पांच समय में नुमन ने काम किया बेटा, और कितना काम किया, एक काम नहीं किया, इसने जितना काम किया उससे आधा काम किया, तो इसने एक किया तो इसने कितना किया होगा, आधा। इसका मतलब इसने एक काम किया एक समय में, तो एक समय का कितना, चार बटा पांच नुमन का समय आ जाएगा, और इसने एक काम किया तो आधा काम किया। तो अब मैं आपसे कहूं आधा काम करने में इतना समय लगता है, तो एक करने में कितना लगेगा, तो जब यहाँ एक बनाएंगे दो से गुणा करेंगे तो दो से ऊपर गुणा कर देंगे बेटा, तो जब दो से गुणा करेंगे तो ऊपर क्या आएगा, आठ बटे पांच आ जाएगा। तो अब एक बात बताइए, तो time का रेशियो पता चल गया। तो अब एक मैं आपसे कहूं गगन और कौन था बेटा, नुमन था बेटा। अब यहां देखिएगा समय का अनुपात बेटा, तो समय का अनुपात आप प्रॉपर अब जान सकते हैं, क्योंकि इसका भी काम एक हो चुका है और इसका भी काम एक हो चुका है, काम दोनों का बराबर हो गया। तो अब time का रेशियो कितना है बेटा, ये एक है तो यहां कितना है, आठ बटे पांच है, तो इस एक पांच को मैं इधर ला सकता हूं, तो आपका आएगा पांच अनुपात आठ आ जाएगा। ये किसका अनुपात निकल गया बेटा, समय का अनुपात निकल गया। अब तुम जानते हो कार्य क्षमता का अनुपात और समय का अनुपात इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है बेटा। तो अब बताइए किसका निकालें हम, कार्य क्षमता का अनुपात निकालें। कार्य क्षमता इसके अपोजिट होती है, तो बेटा दो में तो आप ऐसे लिख दो, यहाँ आठ आ जाएगा और यहाँ पांच आ जाएगा। इसका मतलब गगन की कार्य क्षमता कितनी है बेटा, आठ है, तो नुमन की कितनी है, पांच है। आगे अब सवाल बढ़ेंगे बेटा, ये तो एक रफली काम था इतना बेटा। उसने कहा वे एक साथ मिलकर, वे एक साथ मिलकर किसी कार्य को कितने दिन में पूरा कर लेते हैं, सोलह दिन में पूरा कर लेते हैं। तो एक दिन में ये कितना काम करता है, आठ, और ये पांच, आठ पांच तेरह, तो तेरह के हिसाब से आज तेरह, कल तेरह, और रोज तेरह हुआ, और कितने दिन में पूरा हो गया, तो आप क्या निकाल लेंगे, काम निकालेंगे। तो कैसे निकालेंगे, सोलह दिन काम चला और किस रफ्तार से चला, तेरह की रफ्तार से चला, क्योंकि आठ ये दोनों का है बेटा ना, तो ये दोनों का काम तेरह ही तो है, आठ पांच तेरह बेटा। तो काम कितना हो गया, सोलह गुणा तेरह हो गया। पर उसमें आपसे पूछा क्या है, तो गगन को उस काम को पूरा करने में कितना समय लगेगा। तो बेटा किससे काम कराना है ये, गगन से कराना है। तो गगन का कार्य, देखिए गगन की कार्य क्षमता कितनी है बेटा? आठ है। कितनी है? आठ है, बस हो गया सवाल। तो गगन की कार्य क्षमता आठ है तो आठ से भाग कर दो, आठ दो नहीं सोलह, और ये आंसर क्या आ जाएगा? छब्बीस। तो आप कह सकते हैं कि गगन के द्वारा वह कार्य पूरा करने में कितने दिन लगे? छब्बीस दिन, और यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बेटा, यही आपसे पूछा गया था। बड़ा अच्छा सवाल है, इस तरह के सवाल आपको पूछे जाते हैं बेटा। देखिएगा आगे कहता है एक निर्माण स्थल पर राजू एक दीवार को 36 घंटे में पेंट कर सकता है, जबकि अंगद जो है उसी काम को 18 घंटे में कर सकता है, और सुमित उसी दीवार को बेटा 24 घंटे में पेंट कर सकता है। यदि वे एक साथ काम करें तो दीवार को पेंट करने में कितना समय लगेगा? तो बताइए कौन था बेटा? पहला राजू था। तो राजू जो है कितनी देर में पेंट कर सकता है दीवार को? 36 घंटे में। और आगे कहता है अंगद जो है बेटा, अंगद जो है उस दीवार को कितने घंटे में पेंट कर सकता है? 18 घंटे में। और सुमित जो है बेटा, सुमित जो है वो कितनी देर में पेंट कर सकता है? 24 घंटे में। अब एक बात बताइए, तो जब समय लगा है तो क्या आया होगा? काम आया होगा। और ये काम कैसे निकालेंगे? इनका एलसीएम से निकाल लेंगे। तो आप बताइए 36 और 18 और 24 का एलसीएम कितना होता है? तो मैं कह सकता हूं बहत्तर कर लीजिएगा, बहत्तर। तो बताइए छत्तीस दूनी बहत्तर होता है, अट्ठारह चौक बहत्तर होता है, चौबीस तिया बहत्तर होता है। ये क्या निकाले बेटा आप? कार्य क्षमता। तो कार्य क्षमता निकाल लिए बेटा आप। अब कार्य क्षमता निकल चुकी है, वो कहता है यदि वो एक साथ मिलकर कार्य को करे तो एक साथ भी करेंगे तो काम तो वही रहेगा, काम नहीं बदलेगा, तो बहत्तर हो गया काम बेटा। और ये काम किसके द्वारा किया गया है? तीनों के साथ। तो तीनों की कार्य क्षमता नीचे रख दीजिएगा, चार दो छह और छह और तीन नौ, तो नौ नीचे आ जाएगा। अब नौ से भाग करिए बेटा, कितनी बार जाएगा? आठ बार। इसका मतलब कितने घंटे में पूरा हो सकता है? आठ घंटे में तीनों के द्वारा पूरा हो सकता है। और यही आपका आंसर है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा? ए और बी कार्य को क्रमशः दस दिन और पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है। तो ए कितने दिन में कर सकता है बेटा? दस दिन में पूरा कर सकता है, और बी पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है। तो काम होगा तभी तो पूरा किया जाएगा, तो पहले काम मान लीजिएगा। और काम कैसे मानिए? इन दोनों का एलसीएम मान लीजिएगा। तो दस और पंद्रह का एलसीएम कितना होता है? तीस होता है। अब यहाँ कितना आएगा? तीन, और यहाँ आएगा दो। तो ये किसका अनुपात है? कार्य करने की क्षमता का अनुपात है। तो ये क्या है बेटा? कार्य क्षमता है बेटा। आगे कहता है अब उन्हें कुल बेटा बारह सौ पचास रुपए मिले तो बी का हिस्सा ज्ञात करिए। तो जो व्यक्ति जैसा काम करता है उसके अनुसार उसको पैसे दिए जाते हैं। तो इनकी कार्य क्षमता कितनी है बेटा? तीन अनुपात दो। तो आप कहेंगे इसी अनुपात में धनराशि बढ़ जाएगी, जो उसको प्राप्त हुई है धनराशि उसी रेशो में बढ़ जाएगी।
राशि जो आपकी आई है अमाउंट जो भी है, तो धनराशि का अनुपात कितना हो जाएगा बेटा? तीन अनुपात, तो ये कार्य क्षमता का अनुपात है, ये किसका? कार्य क्षमता का, तो धन का भी अनुपात किस अनुपात हो जाएगा? तीन अनुपात दो हो जाएगा। तो मैंने कहा इन पर कितना है बेटा? 1250, और यहाँ कितना आएगा बेटा? दोनों का योग पाँच, और पाँच बराबर कितने के? 1250 के, 1250 के। अब पाँच से भाग करिए बेटा तो कितनी बढ़ जाएगा? ढाई सौ। एक का मान कितना आ गया? 250। अब तुमसे किसका पूछा है? बी का हिस्सा, तो बी का हिस्सा ये हो जाएगा, तो कितना आएगा बेटा? 500, क्योंकि एक की वैल्यू जब 250 है तो दो की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 500, और यही इसका आंसर हो जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। वो कहता है अंजलि एक देखिए सामाजिक उद्देश्य के लिए एक दीवार डिजाइन कर रही है बेटा, और चौदह दिन में उसने चौदह दिन में उसने इस कार्य का सात बटा ग्यारह भाग पूरा कर लिया, तो बाकी काम को वह कितने दिन में पूरा कर पाएगी बेटा? तो बड़ा अच्छा सवाल है। तो अंजलि जो है बेटा सात बटे ग्यारह भाग को पूरा करने में कितने दिन लेती है बेटा? चौदह दिन लेती है। तो अब एक बात बताइए, चौदह काम चौदह दिन में काम कितना हुआ? सात बटे ग्यारह भाग। अब मैं आपसे कहता हूं तो पूरा काम निकाल लो बेटा, तो पूरा काम निकालेंगे तो सात दूनी चौदह और ग्यारह दूनी बाईस। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि अंजलि पूरा काम इसी रफ्तार से करती रहे तो बाईस दिन में पूरा हो जाएगा। मगर आपसे पूरा काम नहीं पूछा है, तो वो कहता है बाकी काम कितने दिन में पर कर पाएगी बेटा, तो बचा हुआ काम। तो आप मुझे बताइए, या तो ऐसे कर लो बाईस दिन में पूरा हो पाता है, बाईस दिन में पूरा हो पाता है, तो ग्यारह में से कितना हो गया था बेटा? सात हो चुका था, तो बचा कितना? चार। कितना बचा? चार ही तो बचा है, और कितने में से? ग्यारह। तो टोटल काम को करने में कितने दिन लगेंगे? बाईस, और चार बटा ग्यारह बचा है, तो बचा हुआ काम का समय निकल जाएगा ग्यारह दूनी बाईस और चार दूनी आठ। तो आप कह सकते हैं कि अंजलि बचा हुआ काम कितने दिन में पूरा कर पाएगी? आठ दिन में पूरा कर पाएगी, और यही आपके आंसर हो जाएगा बेटा। देखिएगा ये वीडियो का आज का लास्ट क्वेश्चन था, अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही है बेटा।